आमादमी पार्टी 12 जून को घोचित करीगी अपना नया संगठन गुजरात विधान सुबा चुनाफ से पहले आमादमी पार्टी ने अपने संगठन को भंग कर दिया है आमादमी पार्टी का कहना था कि वो नया बड़ा और मजबूत संगठन लेकर आएंगे रविवार यानी 12 जून को आमादमी पार्टी अपने नय संगठन की घोचना के लिए एहमदाबाद में प्रेस वारता करेगी आमादमी पार्टी के गुजरात के प्रभारी संदीप पाठक और गुजरात के अध्यक्ष गोपाल इटालिया नाम की घोचन करेंगे दरसल आमादमी पार्टी के नेताओं का कहना है कि उन्होंने पिछले दिनों गुजरात में तिरंगा यात्रा की और परिवर्तन यात्रा के जरिये जादा से जादा लोगों को जोड़ा वैसे में नए संगठन में वो जादा से जादा लोगों को जोड़ना चाहते थे ये माना जो रहा था कि आमादमी पार्टी के संगठन के कई लोग BJP के संपर्क में थे जो चुनाव से पहले BJP जॉइन कर सकते थे वैसे में पार्टी को चुनावी व्यू रचना का नुकसान हो सकता था इसलिए अमादमी पार्टी ने अचानक ही अपनी पार्टी के पूरे संगतन को भंक कर दिया था